आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं class 9th English chapter है आप लोग का 2 ययाति। ठीक है, ययाति आप लोग का चैप्टर नंबर 2 है। इस अध्याय में जितने भी question answer हैं सारे क्वेश्चन के आंसर को इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। तो आप लोग को चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर लेना है। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं फटाफट से सारे क्वेश्चन के आंसर को। तो देखिए आप लोग का सबसे फर्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर है answer the following question briefly. आप लोग को क्वेश्चन का जवाब देना है। ठीक है, यहाँ पर शॉर्ट क्वेश्चन है, संक्षेप में देना है। ब्रीफली मतलब होता है संक्षेप में थे। ठीक है, आगे एक नंबर क्वेश्चन क्या है, who was emperor Yayati. Yayati कौन थी? आप लोग का क्वेश्चन सिंपल है, ययाति कौन थी? तो आप लोग लिखेंगे emperor Yayati was one of the ancestors of the Pandavas. देखिए आप लोग आंसर में कैसे लिखेंगे, emperor Yayati was one of the ancestors of the Pandavas. Ancestor मतलब होता है पूर्वज। ययाति जो थे, सम्राट ययाति जो थे वह पांडवों के पूर्वजों में से एक थे। ठीक है, आप लोग इस प्रकार लिख लीजिएगा। आइए देखिए क्वेश्चन नंबर 2 आप लोग का यहाँ पर है, how did Yayati become old, who cursed him. कहता है ययाति वृद्ध कैसे हुए और हु कर्स्ड हिम, उसे श्राप किसने श्राप दिया? तो उत्तर में लिखेंगे Yayati became prematurely old for having wronged his wife Devyani, Shukracharya cursed him. एक नंबर क्वेश्चन का आंसर इतना है, फिर दूसरा क्वेश्चन का आंसर इतना है। मतलब ययाति अपनी पत्नी देवयानी के साथ अन्याय करने के कारण समय से पहले बूढ़ा हो गया, उसे श्राप मिला। क्यों? तो आप लोग कारण जान गए कि अपनी पत्नी देवयानी के साथ अन्याय किया तो शुक्राचार्य उसे क्या किए, श्राप दिए। पूछा रहा है हु कर्स्ड हिम, किसने श्राप दिया? तो शुक्राचार्य। क्यों दिए? क्योंकि शुक्राचार्य की बेटी ही थी कौन, दिव्यानी, और दिव्यानी के साथ अन्याय किया था इसलिए उसे श्राप दे दिए ययाति को। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 3 को देखिए। अब यहाँ पर आप लोग का है was Yayati devoid sensual desire. ठीक है, कहता है क्या ययाति काम वासना से रहित था? तो आप लोग को यहाँ पर उत्तर में लिखना है no Yayati was not devoid of sensual desire. नहीं, वह काम वासना से, काम वासना से रहित नहीं था। आगे आप लोग का 4 नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर 4 में, what it was the reply of his eldest son. उसके ज्येष्ठ पुत्र ने क्या रिप्लाई दिया? तो उत्तर लिखिएगा Yayati eldest son replied that. Yayati के ज्येष्ठ पुत्र ने जवाब दिया कि if he took upon himself his old age women and servant would mock at him so he could not do so. अगर मैं अपना इस अवस्था को अगर आपको दे दूं तो मुझ पर औरतें और नौकरें मुझ पर हंसेंगी, इसलिए मैं ऐसा नहीं कर सकता। यही रिप्लाई दिया था, यानी कि यही जवाब दिया था अपने पिता को।
पाँच नंबर क्वेश्चन आप लोग का है, why did he become angry, वह गुस्सा क्यों हो गए? तो आंसर में लिखेंगे he became angry at his three sons has disliked to do as he wished, जैसा वह चाहते थे वैसा उसके तीनों बेटों ने नहीं किया, जिसके कारण ययाति क्या हुए, गुस्सा गए, अपने तीनों पुत्रों से गुस्सा गए और अंतिम अंतिम अपने चौथे पुत्र के पास गए। आगे आप लोग का यहाँ पर question number B point one का दो में है, answer the following question briefly. यहाँ पर एक नंबर क्वेश्चन आप लोग का है, व्हाट आर द, ठीक है, what are the symptoms of an old man. यहाँ पर आप लोग का क्वेश्चन क्या कह रहा है, आप लोग इसे अच्छे से समझिएगा, ठीक है। तो क्वेश्चन आप लोग का क्या कह रहा है ये समझ लीजिए पहले। वृद्ध व्यक्ति के क्या लक्षण होते हैं, मतलब बूढ़े व्यक्ति जो होते हैं उनके क्या लक्षण होते हैं। सिम्पटम्स मतलब होता है लक्षण। तो देखिए आप लोग उत्तर में क्या लिखिएगा, देखिए उत्तर में लिखेंगे in the old age, old age में स्ट्रेंथ मतलब होता है ताकत, एंड ब्यूटी सौंदर्य, आर डिस्ट्रॉयड मतलब नष्ट हो जाता है। यानी कि जब हम बूढ़े हो जाते हैं तो हमारा शक्ति, हमारा जो ताकत होती है, हमारा जो सुंदरता होती है, वो सभी नष्ट हो जाता है। His face wrinkles, उसके चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ जाती है, चेहरा भी जो है उसका चेहरा सूख जाता है, ठीक है। His hair become grey, उसके बाल सफ़ेद हो जाती हैं। He can't ride on a horse और एनी एलिफेंट, वह घुड़सवारी या फिर हाथी की सवारी नहीं कर सकता। His speech felt falters, उसकी जो है शरीर, उसकी वाणी जो होती है वह लड़खड़ा जाती है, ठीक से बोल भी नहीं पाता है। स्पीच मतलब होता है बोली, ठीक है। He has to seek he the help of other even to keep his body clean, अपनी शरीर को स्वच्छ रखने के लिए भी उसे दूसरों की सहायता लेनी पड़ती है। There are the symptoms of an old man, ये एक वृद्ध व्यक्ति के लक्षण हैं। वृद्ध व्यक्ति के क्या क्या लक्षण हैं? तो जब वह बूढ़ा हो जाएँगे हम तो हम लोग को क्या होगा, हमारी जो ताकत है, हमारी जो सुंदरता है वो सब नष्ट हो जाएगा, हमारी जो चेहरा है वो मुरझा जाए, मतलब सूख जाएगा, हम ठीक से बोल नहीं पाएँगे, हमारा बाल जो है सफ़ेद हो जाएगा, हाथी की सवारी नहीं कर पाएँगे, ठीक है, घुड़सवारी नहीं कर पाएँगे, हमें खड़ा होने के लिए दूसरों की आवश्यकता होगी, शरीर को स्वच्छ रखने के लिए भी दूसरों को सहारा लेना पड़ेगा। ये सब क्या होती है, हमें ये सब हमारी वृद्ध अवस्था के लक्षण होते हैं, बूढ़ी अवस्था के। आगे आप लोग का क्वेश्चन नंबर टू क्या है, who was पुरु, पुरु कौन था? Did he accept his father proposal, क्या वह अपने पिता की प्रस्ताव को एक्सेप्ट किया था, स्वीकार किया था? जो उसके पिता ययाति के जो प्रस्ताव थे क्या वह स्वीकार किया था? तो आंसर में लिखेंगे Puru was the youngest son of Yayati, Yayati के सबसे छोटे बेटे का नाम था पुरु, ठीक है। Yes he gladly accepted his father's proposal, ठीक है, वह जो था विनम्रता पूर्वक अपने पिता की प्रस्ताव को स्वीकार किया था। कौन? पुरु। आगे देख लीजिए आप, आगे आप लोग का सेंसुअल डिजायर is ever lasting, काम वासना चिर अस्थाई है, ठीक है। हुज थॉट इज दिस, यह किसका विचार है? तो उत्तर लिखिएगा this is Indian ancient thought, यह भारतीय प्राचीन विचार है। This is Yayati thought here, यही ययाति का भी विचार था। आगे देखिए, आगे क्वेश्चन नंबर चार है, why did Yayati resumes, ठीक है, रिज्यूम यहाँ पर रिज्यूम मतलब, मतलब होता है रोकना, ठीक है। His old age, Yayati मतलब कहता है ययाति फिर से बूढ़ा क्यों हो गया? उसको तो बेटा जो था वो कहा ले लीजिए मेरा जवानी ले लीजिए, फिर भी वह बूढ़ा क्यों हो गया? तो देखिए आगे आप लोग लिखिएगा when Yayati realised that sensual desire can not he quench, ठीक है। उसके बाद आगे लिखिएगा he took back his old age and went to forest to live a life of austere. मतलब यहाँ पर आप लोग का जो क्वेश्चन है वो कह रहा है कि देखिए जब वह ययाति जो था वह बूढ़ा मतलब जवानी ले लिया, फिर वह गया था स्वर्ग घूमने, वहाँ पर भी, वहाँ पर भी बहुत आनंद लिया, फिर भी उसको मज़ा नहीं आ रहा था, ठीक है। सोचा ये सब किस, कब तक ले, फिर बात क्या क्या था अपनी वृद्ध अवस्था में आ गया, जैसा हुआ पहले श्राप पाने के बाद था वैसा अवस्था में आ गया और वह चुपचाप क्या क्या जंगल में चला गया और सार अपना सारा कारोबार अपने बेटे को सौंप दिया। आगे आप लोग का क्वेश्चन नंबर पाँच यहाँ पर है, do corn gold cattle and women satisfy the desire of a man. कहता है क्या कॉर्न, ठीक है, कॉर्न मतलब यहाँ पर आप लोग देखिएगा, कॉर्न मतलब होता है, कॉर्न मतलब होता है अनाज, गोल्ड मतलब सोना, कैटल मतलब होता है पशु, ठीक है, और वोमेन मतलब होता है स्त्री। Satisfied the desire of a man, क्या अनाज, सोना, पशु और स्त्री पुरुष की इच्छा को पूरा करते हैं? लिखेंगे no corn gold cattle and women, cattle मतलब होता है पशु, ठीक है, जीव जंतु। Women do not satisfied desire of a man, एक पुरुष की इच्छा को ये सब पूरा नहीं करते हैं।
आगे आप लोग का यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बी पॉइंट वन का थ्री में है, answer the following question briefly, इसका भी संक्षेप में ही देना है। What was the Yayati famous for, Yayati जो थे वह किसके लिए प्रसिद्ध थे? आप लोग उत्तर में लिखेंगे यहाँ पर ययाति अपनी प्रजा के, देखिए ययाति क्यों फेमस था तो अपनी प्रजा के प-, कल्याण के लिए समर्पित शासक के रूप में प्रसिद्ध था। आप लोग जो आंसर हम दे रहे हैं आप लोग लिख लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दो आप लोग का क्या है, why did Yayati call his sons, Yayati अपने पुत्रों को क्यों बुलाया? तो आप लोग लिखेंगे ययाति जो था स्वयं अचानक वृद्ध हो गया था और वो अपना बेटा से ये प्रस्ताव देना चाहता था कि तुम लोग जो है अपना जवानी हमको लौटा दो ताकि हम जो थे सेंसुअल इंजॉयमेंट और लेना चाहते थे, आनंद और लेना चाहते थे। इसलिए वो अपने पांचों बेटा को बुलाता है और वो अपनी वृद्ध अवस्था को कहता है किसी बेटा को लेने, और वो अपनी जवानी वापस किसी बेटा से मांगता है, पर उसका चारों बेटा नहीं देता है और अंतिम में जाता है सबसे छोटका बेटा अभिचन, और वो क्या करता है, दे देता है अपनी जवानी और वो अपने पिता का वृद्धावस्था ले लेता है वापस। आगे आप लोग का क्वेश्चन नंबर थ्री है, what did he say to them, ठीक है, कहता है कि वो ही से, ही से टू देम, वह ऐसा क्यों कहा, ठीक है। तो आप लोग आंसर में लिखेंगे ही, ठीक है, आप लोग आंसर में यहाँ पर लिखेंगे ही पिट्यूसली, पिट्यूसली मतलब होता है दया, दयनीय, ठीक है, दयनीय appealed to the affection of his sons and asked one of them exchange his youth with his old age so that he might enjoy his life full vigor youth। कहता है उसने दयनीय रूप में से अपने पुत्रों को के स्नेह की अपील की और उसने उनमें से एक को अपने बुढ़ापा के साथ अपनी जवानी आदान प्रदान करने के लिए कहा, ठीक है, और वह फिर युवा अवस्था में आकर पूरे जोश में अपने जीवन का आनंद और लेना चाहता था। ययाति जो था वो अपना पांचों बेटा में से कहता है कि तुम पांचों में से कोई एक जो है हमको तुम अपना युवा अवस्था को दे दो और हमारा वृद्धावस्था को तुम ले लो, ठीक है, ताकि हम जो है अपने जीवन की और युवा अवस्था का आनंद ले सके। इसलिए वह अपने पांचों बेटा को बुलाता है और सारा प्रस्ताव देता है। क्वेश्चन नंबर चार आप लोग का है, which son agreed to give Yayati youth and take his old age. किस बेटा ने, ठीक है, ययाति का कौन बेटा जो था वो सहमत हो गया अपनी जवानी को देने के लिए। कहता है कि पिताजी मेरी जवानी ले लीजिए और अपनी बूढ़ा अवस्था को हमको दे दीजिए। वो कौन बेटा था जो सहमत हो गया? तो लिखेंगे पुरु। आप पांचों बेटा का नाम नहीं जानिएगा पर यही बेटा का नाम जानिएगा। क्यों? क्योंकि ये जो अच्छा काम किया था ये दे दिया था, इसलिए ययाति के एक ही बेटा का नाम आपको पता होगा, जो सबसे छोटका बेटा था पुरु, उसका ही नाम आप लोग को पता होगा। और वही सहमत हुआ था अपने पिता को अपनी ज-, अपनी जवानी को देने के लिए, ठीक है। जो पुरु जवान था वह अवस्था अपने पिता को दिया और अपने पिता की वृद्धावस्था को अपने ऊपर ले लिया, ठीक है। और एक सबसे छोटा पुरु था, ठीक है। आप लोग याद रखिएगा, बहुत ही बार क्वेश्चन आएगा कि सबसे ययाति का सबसे छोटा पुत्र कौन था, तो लिखेंगे पुरु। क्वेश्चन नंबर फाइव को देखिए, Why did Yayati go to the garden garden Kuber. कहता है यहाँ पर आप लोग का क्वेश्चन कि ययाति जो था वह कुबेर के पास, ठीक, कुबेर के उद्यान में क्यों गए थे, तो आप लोग लिखेंगे Yayati went to Kubera garden to get more sensual satisfaction with an Apsara maiden because he desired could not he launched on on the earth. Yayati जो थी वो एक अप्सरा युवती के साथ अधिक कामुक संतुष्टि पाने के लिए कुबेर के बगीचे में गई क्योंकि उनकी इच्छा को पृथ्वी पर लॉन्च नहीं किया जा सका, ठीक है। मतलब वह जो थे वह कुबेर के यहाँ इसलिए गए थे वहाँ पर अप्सरा और की, की डांस को देखने के लिए, ठीक है। अप्सरा और का आना, अप्सरा नाचती है वहाँ पर, ठीक है। तो स्वर्ग में तो वहाँ पर वो देखने गए थे, वहाँ का आनंद लेने गए थे जो कि पृथ्वी पर नहीं था, इसलिए वह कुबेर के उद्यान में गए थे। गार्डन यहाँ पर मतलब बगीचा में। तो आज के लिए इतना ही, फिर हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे। आप लोग का हम यहाँ पर इस वीडियो में यहाँ तक कंप्लीट करवा दिए हैं, मात्र एक क्वेश्चन बचा है जो है लॉन्ग आंसर क्वेश्चन, ठीक है। इस, इसमें जितने भी क्वेश्चन है इसको हम फिर अगले वीडियो में देखेंगे, ठीक है। वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक कर लीजिएगा ताकि आप लोग को इसका भी question answer जल्दी आप लोग को नोटिफिकेशन मिल ही जाए।